Hey everyone it's Prince यार। I hope आप लोग अच्छे होंगे यार। आज हम लोग देखेंगे kosaraju algorithm. ये हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा जाए तो वीडियो लंबा सोच के ये मत सोचना कि बंदा क्या ही बताएगा। मैं ये आपको इंश्योर कर देता हूँ, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो, आपको डेफिनेटली kosaraju algorithm तो पक्का अच्छे से समझ में आ जाएगा। उसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, कैसे हम लोग सोचते हैं, ये बेसिकली है क्या, बिकॉज थोड़ा सा ये ट्रिकी है, बिकॉज ये इंग्लिश के वर्ड्स में काफ़ी ज़्यादा घुमा देता है, ठीक है। ये मैंने काफ़ी सारे जी एफ जी के आर्टिकल्स पढ़े, काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ी, तब जाके मुझे एक पॉइंट पे आके समझ में आया कि अच्छा ये कहना क्या चाह रहा हूँ, हम लोग इसको रिलेट कैसे कर सकते हैं पुराने ग्राफ के कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। तो प्लीज़ इसे ध्यान से पूरा देखना, वीडियो लंबा ये मत सोचना। अगर आपका थोड़ा आधा घंटा दे के अगर आपको लगता है कुछ आप अच्छे से सीख सकते हो, I think you should, right. तो समझते हैं kosaraju algorithm है क्या। डेफिनेटली मैं काफ़ी अच्छा पढ़ाने वाला हूँ यार, मैं मुझे इससे जो कॉन्फिडेंस आ रहा है पता नहीं क्यों, मैं हर बार ऐसा नहीं कहता हूँ बिकॉज वीडियो थोड़ा लेंदी जा सकता है, ठीक है। तो बेसिकली ये kosaraju algorithm किस चीज़ के लिए बना पहले ये समझते हैं। हम लोग को अगर फाइंड करना है किसी भी ग्राफ में Strongly Connected Component, अब आता है कि Strongly Connected Component क्या होता है। बहुत सिंपल, ऐसा सेट ऑफ वर्टेक्स, ठीक है, ऐसा सेट ऑफ वर्टेक्स जो कि एक वर्टेक्स से दूसरे वर्टेक्स के लिए, मतलब किसी भी वर्टेक्स से किसी वर्टेक्स तक ईजिली रीचेबल हो, ठीक है, हम लोग जा सकते हैं। ऐसा सेट ऑफ वर्टेक्स जैसे कि ये, ये, ये तीन वर्टेक्स है, तो हम लोग आपस में किसी भी वर्टेक्स से किसी वर्टेक्स पे जा सकते हैं। ऐसा अगर सेट ऑफ वर्टेक्स हम लोग को मिल जाए तो उस सेट ऑफ वर्टेक्स को हम लोग क्या कहेंगे, Strongly Connected Component. जैसे इस केस में दो Strongly Connected Component है, समझ में आ रहा है आपको। इस तरह की चीज़ें हम लोग बहुत कुछ आज सीखेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ कंसिस्ट, ध्यान से फोकस करना मैं जो बताते जा रहा हूँ आपको। सी, जैसे कि अगर हम जीरो चलना स्टार्ट करें, ठीक है, तो जीरो से हम टू पे जा सकते हैं, टू से हम वापस वन पे जा सकते हैं, वन से हम जीरो पे जा सकते हैं, ठीक है, टू से हम थ्री पे भी जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या थ्री से टू पे जा सकते हैं क्या? नहीं, ये ऑप्शन नहीं है। लेकिन अगर जीरो, वन और टू इस तीनों की बात की जाए तो इस तीनों वर्टेक्स में से हम किसी वर्टेक्स से किसी वर्टेक्स तक जा सकते हैं, इसलिए ये एक आपका Strongly Connected Component हुआ। अगर हम थ्री से फोर की बात की जाए तो डेफिनेटली थ्री से फोर भी एक Strongly Connected Component, because three से फोर भी जा सकते हैं, फोर से थ्री भी जा सकते हैं। तो इस ग्राफ में टोटल दो आपको Strongly Connected Component मिलेगा, पक्का। चलो नेक्स्ट देखते हैं। इस सवाल की बात की जाए तो टोटल यहाँ पे कितने स्ट्रांगली कंपोनेंट देखेंगे। आप पहले इस आंसर को मत देखना, ठीक है, आप पहले खुद से वो ट्राई करो कि इसमें क्या-क्या हो सकता है। देखो जिसको सीखने की क्यूरियोसिटी होगा ना वो प्लीज़ वीडियो को पॉज करके खुद से देखेगा यार, मुझे बार बार बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सी, इस केस में हम जीरो से वन पे जा सकते हैं, लेकिन क्या वन से जीरो पे जा सकते हैं? नहीं, तो जीरो अपने आप में Strongly Connected Component है। वन और टू, वन से टू हम लोग जा सकते हैं, ठीक है, वन से थ्री जा सकते हैं, डेट्स फाइन, लेकिन थ्री से वन नहीं जा सकते, लेकिन वन से टू और टू से वन जा सकते हैं। एक स्ट्रांगली कंपोनेंट ये हुआ। थ्री अपने आप में एक Strongly Connected Component बना, क्यों? बिकॉज, uh, थ्री से फोर जा सकते हैं लेकिन फोर से थ्री नहीं जा सकते, तो ये एक सिंगल, और फोर एंड फाइव अपने आप में Strongly Connected Component बना, पक्का ये समझ में आया। मतलब कुल मिला के जो जो Strongly Connected Component का, जैसे कि ये टोटल यहाँ पे चार बने, ठीक है, तो आप ये देखो कि क्या वन और टू जो Strongly Connected Component है वो आपस में उसमें जो जो वर्टेक्स है हम लोग वापस में एक दूसरे से एक दूसरे जगह पे जा सकते हैं, ये हमारे पास एडवांटेज है।
सी इस सवाल की बात की जाए तो जीरो से वन पे जा सकते हैं, वन से टू पे जाते हैं, टू से वन पे जाते हैं, ये तो हमको डेफिनेटली एक दिख रहा है, ठीक है। तो जीरो वन टू बहुत बढ़िया। थ्री अकेला है, ठीक है, थ्री से वन पे जा सकते हैं, थ्री से फोर पे, बट कोई थ्री पे जा नहीं पा रहा है, दैट्स फाइन। और फोर अकेला है पक्का। अगर ये एरो कुछ आ, मतलब कैसे भी कर लो, आपको ये समझ में आ रहा है कि आ, इस केस में तीन Strongly Connected Component बना, ठीक है। अगर हम बात करें एक ऐसा बात कि अगर हम जो अनडायरेक्टेड ग्राफ की बात करें, ठीक है, अनडायरेक्टेड ग्राफ में हम लोग याद है हम लोग क्या करते थे, वैसे फाइंड करते थे कि कौन कौन से टोटल डिफरेंट क्या बोलते हैं डिसकंटिन्यू डिसकनेक्टेड ग्राफ है, ठीक है। जैसे कि इस केस में बात की जाए, ये डिसकनेक्टेड है, ये डिसकनेक्टेड है, तो टोटल कितने डिसकनेक्टेड ग्राफ हुए, दो, ठीक है। अनवेटेड ग्राफ में ये उतना बड़ा मुद्दा नहीं था, क्यों नहीं था, क्यों? बिकॉज अगर हम लोग ग्राफ डायरेक्शन है नहीं, इट मीन्स कि अगर कनेक्टेड होगा तो डेफिनेटली वो पूरे के पूरे कनेक्शन, मतलब किसी भी ग्राफ, किसी भी वर्टेक्स से दूसरे वर्टेक्स तक हम लोग जा सकते हैं अगर वो चीज़ कनेक्टेड है तब, ठीक है। हमें नहीं पता एरो क्या है, एरो का झंझट ही नहीं है, बस देखा ला, देख लिया कनेक्टेड है, इट मीन्स कि किसी वर्टेक्स से किसी वर्टेक्स पे जा सकते हैं। ये दोनों आपस में अलग क्यों है, मतलब कि दो, ये Strongly Connected Component है, ये Strongly Connected Component है, ठीक है, ये आपस में कनेक्टेड नहीं है। अगर ये कनेक्टेड होता, ठीक है, डेफिनेटली मतलब कि ये पूरा का पूरा Strongly Connected Component होता। हम लोग क्या करते थे, ट्राइवर्सल स्टार्ट करते थे आइदर बी एफ एस या dfs, ठीक है, और हम लोग जो जो वर्टेक्स कनेक्टेड होता था, ठीक है, वो सारा का सारा कनेक्टेड कंपोनेंट का पार्ट बन जाएगा, जो कि फैक्ट है। जैसे कि जीरो वन टू की बात की जाए एंड थ्री एंड फोर की बात की जाए, ठीक है। अगर हम जीरो से D F S call start करते हैं तो ये कनेक्टेड है, इसके बाजू में ये कनेक्टेड है, इसके बाजू में ये कनेक्टेड है। अगर लेट सपोज यहाँ फोर भी होता तो ये भी कनेक्टेड हो जाता, या अगर यहाँ फाइव होता तो ये भी कनेक्टेड हो जाता, सब कनेक्ट हो जाते हैं। लेकिन क्या ये वाला पार्ट कनेक्ट हो पाता? नहीं, ठीक है। तो क्यों नहीं हो पाता? बिकॉज हम ना इधर से इधर जा सकते ना इधर से इधर जा, जा सकते। लेकिन अगर हमारे पास एरो आ गया यहाँ पे तो वन से थ्री तो जा सकते हैं, लेकिन थ्री से वन नहीं जा सकते। दैट्स वाई Strongly Connected Component नहीं है। Strongly Connected Component, I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो गया होगा पक्का। तो आपको एक चीज़ तो समझ में आ गया, थोड़ा जो आपको हिंट लग रहा होगा कि भैया इसमें dfs तो लगेगा, कैसे लगेगा नहीं पता, ठीक है। लेट सपोज अगर हम आपसे बात की जाए, अगर हम इस dfs की बात की जाए, ठीक है, Strongly Connected Component क्या मतलब होता है कि हम उस वर्टेक्स से सारे वर्टेक्स पे जा सके। नहीं, Strongly Connected का मतलब होता है कि जो जो कंपोनेंट उस वर्टेक्स में जुड़े हुए हैं, जो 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 वर्टेक्स उस कंपोनेंट में जुड़े हुए हैं Strongly Connected Component में, हम लोग हर वर्टेक्स से हर वर्टेक्स तक जा सकते हैं। जैसे कि लेट सपोज अगर हम ये मान के चलते हैं क्यों ना भैया D F S of zero call कर दिया जाए, तो जीरो से हम वन जा सकते हैं, सॉरी जीरो से हम टू जा सकते हैं, बहुत बढ़िया, बिकॉज एरो है। टू से हम वन जा सकते हैं, बहुत बढ़िया। टू से हम थ्री भी जा सकते हैं, बहुत बढ़िया। थ्री से हम फोर भी जा सकते हैं, ठीक है। अगर हम dfs ऑफ सिर्फ जीरो की बात की जाए तो ये तो समझ में आ रहा है कि भैया D F S of zero call कर दिया जाए तो सारा कंपोनेंट पर हम लोग पहुंच गए, इट मीन्स कि हाँ ये Strongly Connected Component है। नहीं, चलो अब हम लोग क्या करते हैं, टू से बात करते हैं। D F S of two से कॉल किया जाएगा तो D F S of two तो टू विजिटेड हो गया, ठीक है। टू से वन जा सकते हैं, वन गए, टू से जीरो जा सकते हैं, जीरो गए, टू से थ्री भी जा सकते हैं, थ्री गए, थ्री से फोर भी जा सकते हैं। बहुत बढ़िया भैया, D F S of two को भी देख के तो लग रहा है कि हाँ टू भी एक Strongly Connected Component का पूरा का पूरा पार्ट है, ठीक है। चलो अब D F S of let suppose three call करते हैं, ठीक है। तो D F S of three से हम सिर्फ थ्री जा सकते हैं और फोर जा सकते हैं, दैट्स इट। अब तो खेला खत्म, अब हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते। अब हम लोग फिर से दूसरी बार कॉल करेंगे, जैसे कि हम लोग क्या करते थे, फॉर लूप याद होगा, आई बराबर zero, I less than N, I plus plus, ठीक है। जो जो अगर इफ़ आई विजिटेड नहीं होता था, ठीक है, तो हम लोग क्या करते थे, कॉल करते थे। तो D F S of three call किए तो थ्री कनेक्टेड है फोर के साथ, तो थ्री या फोर आ गया। अब इधर जा नहीं सकते क्योंकि रास्ता ही नहीं है। फिर हम डी एफ एस कॉल करेंगे जीरो के लिए, ठीक है, तो जीरो वन, मतलब फिर लेट सपोज टू के लिए कॉल करेंगे तो टू वन जीरो, ये एक में आ गया। तो भैया ये तो समझ में आ गया। तो इससे देखा जाए हमारा आंसर, अगर हम D F S of three call करते हैं तब हम लोग एक आंसर की तरफ बढ़ रहे हैं, जो हमारा फील है, जो हमारा एक्चुअलिटी आंसर है, आंसर क्या है, zero one two three four. अगर हम D F S of three call करें तो हम इसकी तरफ बढ़ रहे हैं, डेफिनेटली श्योर। अगर हम D F S of zero call करें तो जीरो से हम सब जगह जा सकते हैं, ध्यान दो, zero one two three four five, पक्का ये समझ में आ रहा है। अगर हम D F S of one call करें तो ठीक है, अगर D F S of one call करें तो वन से हम जीरो नहीं जा सकते हैं, वन से टू जा सकते हैं, ठीक है, एंड वन से थ्री जा सकते हैं, थ्री से फोर, फोर से फाइव, ठीक है, लेकिन जीरो नहीं जा सकते। अगर अगेन हम D F S of three call करें, ठीक है, तो D F S of three call करेंगे अगर तो जीरो वन टू नहीं जा सकते, थ्री जा सकते, फोर जा सकते, फाइव जा सकते, बहुत बढ़िया। अगर हम D F S of what ऐसे फोर कॉल करें तो D F S of four क्या हो सकता है, हम लोग फोर जा सकते हैं, फाइव जा सकते हैं, ठीक है। तो जब D F S of four call करेंगे तो पहले फोर और फाइव ट्रैवर्स कर लिए, फिर D F S of three call करेंगे, ठीक है। तो D F S of three call करेंगे तो थ्री से फोर जा सकते हैं जो कि ऑलरेडी विजिटेड है, और फाइव भी ऑलरेडी विजिटेड है, तो सिर्फ थ्री आएगा आंसर। फिर D F S of one call करेंगे, ठीक है, D F S of one call करेंगे तो फिर क्या होगा, थ्री ऑलरेडी विजिटेड, ये ऑलरेडी विजिटेड, ये ऑलरेडी विजिटेड, तो सिर्फ वन और टू आएगा, ठीक है। फिर जीरो कॉल करेंगे तो सारे के सारे विजिटेड होगा, सिर्फ जीरो बच गया। तो एक चीज़ आप पैटर्न समझ पा रहे हो कि हम लास्ट की तरफ से अगर डी एफ एस कॉल करते हैं, लेट सपोज, हमें नहीं पता लास्ट क्या होगा फर्स्ट क्या होगा, उतना मत सोचो, बस मेरी वर्डिंग्स को पकड़ो। अगर हम लास्ट से डी एफ एस कॉल करते हैं then there is a chance कि हम लोग को आंसर की तरफ हम लोग अप्रोच कर रहे हैं। ऑफकोर्स इसका आंसर तो यही होने वाला था, zero one two three four five, ठीक है। ऑर्डर कुछ भी हमें क्या फ़र्क पड़ता, हमें बस Strongly Connected Component फाइंड करना है, पक्का। चलो एक चीज़ और समझते हैं, let suppose D F S of zero से कॉल करते हैं तो जीरो से हम लोग कॉल करते हैं डी एफ एस अगर, तो जीरो से वन जीरो जा सकते थे, वन जा सकते थे, टू जा सकते थे, दैट्स इट, और तो कुछ नहीं, थ्री नहीं जा सकते बिकॉज थ्री की तरफ एरो जा ही नहीं रहा है। तो अगर let suppose D F S of one call करते हैं, ठीक है, तो D F S of one call करते हैं तो zero one two again, and उसके बाद फिर, फिर D F S of three call करते हैं, और थ्री कॉल करते हैं तो फोर भी कॉल हो जाता। क्यों? बिकॉज थ्री जो है वो फोर की तरफ जा सकता है, पक्का। देखो क्या बेसिकली क्या हो रहा होगा, हम फॉर लूप फाइंड करेंगे आई बराबर जीरो से I less than five I plus plus, ठीक है। देखेंगे जीरो विजिटेड है नहीं है तो जीरो कॉल कर देंगे। जीरो के लिए dfs कॉल करेंगे तो क्या होगा, जीरो वन टू, ये तो हमारा एक साथ प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। और ये विजिटेड, ये विजिटेड, ये विजिटेड। फिर क्या करेंगे, D F S of three call करेंगे, बिकॉज क्यों थ्री विजिटेड नहीं है, तो थ्री जैसे कॉल करेंगे तो थ्री के साथ कनेक्टेड तो वन भी है, लेकिन वन ऑलरेडी विजिटेड हो चुका है, तो ये तो ऑलरेडी विजिटेड हो चुका है, फोर विजिटेड नहीं है, फोर प्रिंट कर देंगे, ठीक है। लेकिन क्या ये आंसर है हमारा? नहीं। आंसर क्या होना चाहिए इसका, zero one two three and four, because three और फोर आपस में Strongly Connected Component नहीं है। हम लोग थ्री से फोर तो जा सकते हैं, लेकिन फोर से थ्री नहीं जा सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, अगर हम लोग dfs ऑफ क्या कॉल करते हैं, पहले जीरो कॉल करते हैं, ठीक है, फिर D F S of four call करते हैं, फिर D F S of three call करते हैं, तब हमारा आंसर आता परफेक्ट, ठीक है। तो एक चीज़ समझो यहाँ पे, there is a source, there is a sink. अगर हम लोग सिंक से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, सोर्स बोले तो ये रहा सोर्स, सिंक बोले तो ये रहा सिंक, ठीक है। अगर हम लोग सोर्स और सिंक से स्टार्ट कर, सिंक से की तरफ से स्टार्ट करते हैं, देन देयर इज चांस कि हम लोग का आंसर मिले। वही काम हम लोग यहाँ कर रहे थे, यहाँ पे क्या है, ये सोर्स है, ठीक है, और ये क्या है, सिंक है, ठीक है। अगर हम लोग मतलब ऐसा ऐसा फील बेसिस पे, ऐसा सोर्स और सिंक कुछ होता नहीं है, बस ऐसा समझो कि सिंक, अ, मतलब कि थोड़ा थोड़ा चीज़ें टर्मिनेट हो रही है, सोर्स मतलब यहाँ से चलना फ्लो स्टार्ट हो रहा है। ऐसा मत समझो कि सोर्स और सिंक मुझे समझ में नहीं आ रहा, नहीं भी समझ आएगा कोई फर्क नहीं, मैं बस फील बेसिस पे बात कर रहा हूँ। आपको इतना सोर्स और सिंक तो समझ में आ रहा हो ना, बिकॉज जीरो से स्टार्ट करें तो हम सब जगह जा पा रहे हैं, वन से स्टार्ट करें तो सब जगह जा पा रहे हैं इधर की पार्ट की तरफ, ठीक है। तो सोर्स और सिंक का थोड़ा तो फील हो रहा है, सिंक मतलब जहाँ डूबता है, सोर्स मतलब जहाँ से अपन निकलते हैं, ठीक है। तो ये सिंक की तरफ से अगर हम पीछे से चल रहे हैं तो हमारा काम आसान हो रहा है। यहाँ पे अगर ये सिंक है और लेट सपोज ये सोर्स है तो हमारा काम आसान हो रहा है, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा सोर्स और सिंक का फील सब समझ में आ गया कि भैया पीछे से dfs कॉल कर रहा है तो हमारा डिजायर्ड आउटपुट और आंसर निकल रहा है, पक्का। चलो अब उसी फीलिंग को काम में लेना है, ठीक है। अब आता है kosaraju algorithm. Kosaraju algorithm क्या करता है, ग्राफ को थोड़ा सा प्री प्रोसेस्ड करता है, ठीक है। उसमें कुछ हम लोग प्री प्रोसेसिंग करेंगे और तब जाके dfs ट्रैवर्सल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्यों? बिकॉज देखो एट द एंड तो आंसर dfs ट्रैवर्सल करने से ही ना आ रहा है। सी एट द एंड हम लोग क्या कर रहे हैं, चाह रहे कि dfs ट्रैवर्सल कर रहे हैं, ऑल्दो हम लोग क्या कर रहे हैं, पहले सिंक्स की तरफ से, अ, पीछे की तरफ से dfs ट्रैवर्सल कर रहे हैं। तो kosaraju algorithm क्या करता है, ग्राफ में ही कुछ प्री प्रोसेस करता है, ग्राफ में कुछ कुछ चेंजेस करता है, जिसके कारण ग्राफ कुछ नया फॉर्मेट में बन जाता है और फिर हम लोग उसमें dfs ट्रैवर्सल लगाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। ऑफकोर्स यहाँ भी हम लोग dfs ट्रैवर्सल ही लगा रहे थे, बट हमने, हमें क्या था कि हमें यहाँ थोड़ा ऑर्डर का ध्यान रखना पड़ता था कि पहले dfs ऑफ जीरो लगाएंगे तब आंसर आएगा, फिर dfs ऑफ फोर, फिर dfs ऑफ थ्री, ऐसा थोड़ा तो फील हो गया होगा। नहीं हो तो वीडियो को स्टार्टिंग से स्टार्ट करो एक बार, थोड़ा और बेटर क्लैरिटी आएगा आपको। आ गया तो आगे बढ़ो, ठीक है। सी अब प्री प्रोसेस क्या करता है, एल्गो क्या कहता है समझो। हम लोग को क्या करना है, dfs ट्रैवर्स एक डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ जो वर्टिक्स, जो वर्टाइसेस है, ठीक है, जो वर्टेक्स है, उसको ऑर्डर देना है। Decreasing order of their finish time. अब भैया ये फिनिश टाइम क्या है, ये तो समझ में आया ही नहीं, कोई बात नहीं। सेकंड फिर क्या, अगर लेट सपोज वो ऑर्डर हम लोग को मिल गया, कुछ ना कुछ ऑर्डर मिल गया, फिर हम लोग क्या करना है, सारे एजेस को रिवर्स कर देना। जैसे जीरो से वन है तो उसको पलट के ये कर देंगे, इसको पलट के ये कर देंगे, इसको पलट के ये कर देंगे, ठीक है, सारे एजेस को रिवर्स कर देना। तीसरा कि फिर dfs ट्रैवर्सल करेंगे हम लोग, ठीक है, जो रिवर्स ग्राफ आया इस ग्राफ को जो हम लोग रिवर्स कर दिए और जो स्टेप वन में ऑर्डर आया उस ऑर्डर के अकॉर्डिंग हम लोग dfs ट्रैवर्सल करेंगे और जो आंसर आएगा वो Strongly Connected Component का एक आंसर आएगा। जैसे कि हमने ट्रैवर्सल स्टार्ट किया और जो जो वर्टेक्स टच हुए, ठीक है, उसके थ्रू बस वो हमारा एक Strongly Connected Component बन जाएगा। पक्का dfs ट्रैवर्सल करना आपको अच्छे से आता है नाउ, बहुत बढ़िया। अब हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है कि भैया ये फिनिश टाइम क्या है, ये तो बता दो, फिनिश टाइम तो समझा दो क्या होता है। बहुत बढ़िया। हम लोग जब भी dfs कॉल करते हैं, dfs recursive function call करते हैं किसी भी वर्टेक्स के लिए, ठीक है, तो वो क्या करता है, एक फंक्शन रिकर्सिव कॉल स्टार्ट करता है। dfs ऑफ कोर्स ये रिकर्सिव इन नेचर है। हम लोग क्या करते हैं कि स्टार्ट टाइम मार्क करते हैं कि जिस टाइम पे स्टार्ट हो उसे स्टार्ट टाइम मार्क करते हैं, ठीक है। और now we make a finished call, और जैसे कि ये चीज़ फिनिश हुआ, ठीक है, हम लोग एक फिनिश टाइम डालेंगे। अब फिनिश कैसे होगा ये कैसे पता चलेगा, उस वर्टेक्स से, यू वर्टेक्स से जितना भी एडजेसेंट जुड़ा हुआ था, once all adjacent are processed, ठीक है, जब सारा का सारा आजू बाजू वाला एलिमेंट प्रोसेस्ड हो जाएगा, ठीक है, सारा का सारा जब प्रोसेस हो जाएगा, देन इट मीन्स कि अब हम लोग का इस रिकर्सिव कॉल का एंड आ गया और हम लोग उसे फिनिश कर देंगे, तो फिनिश टाइम मार्क करेंगे। आई नो नहीं समझ में आया होगा क्योंकि ये लैंग्वेज ना मुझे नहीं समझ में आती इंग्लिश स्पेशली, मुझे नंबर समझ में आता है, मुझे computer समझ में आता है। ये इंग्लिश में चीज़ें जितनी समझ में आई डैट्स फाइन, इतना समझो, थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा फील लो कि, अ, हमने जब D F S function D F S call start किया किसी वर्टेक्स के लिए, वहाँ स्टार्ट टाइम मार्क करेंगे। जब वो dfs फंक्शन खत्म हो जाएगा तो हम लोग वहाँ पे आके फिनिश टाइम मार्क कर देंगे और हम लोग को ऑर्डर करना है फिनिश टाइम के अकॉर्डिंग, डिक्रीजिंग ऑर्डर में। चलो इसको समझाते हैं फिनिश टाइम और स्टार्ट टाइम क्या क्या रहा है। चलो स्टार्ट टाइम मार्क किए वन, ठीक है, इस हमने यहाँ से dfs स्टार्ट किया, लेट्स अब स्टार्ट टाइम मार्क किया वन, कि वन टाइम पे हम लोग स्टार्ट किए, वन यूनिट ऑफ टाइम, वन घंटा एक सेकंड, हमें नहीं फर्क पड़ता, बस समझो वन यूनिट ऑफ टाइम पे हमने स्टार्ट किया। चलो अब ये इधर जाएगा टू पे, तो एस बराबर हो जाएगा टू, बहुत बढ़िया। अब देखेगा इसके आजू बाजू कोई है क्या, हाँ भैया जीरो अनविजिटेड है अभी तक, तो इसको विजिट कर देंगे और स्टार्ट टाइम मार्क कर देंगे थ्री, बहुत बढ़िया। अब आजू बाजू कुछ है क्या, हाँ वन है लेकिन विजिटेड है, इधर जा नहीं सकता, तो अब इसका फिनिश टाइम आ जाएगा फोर, बहुत बढ़िया। अब इसको फिनिश कर रहे हैं ना, वापस यहाँ पे आएगा। अब ये फंक्शन कॉल हुआ तो जहाँ पेरेंट कॉल पे जाएगा, पेरेंट कॉल था टू, तो क्या टू के बाजू में क्या है जीरो जो कि विजिटेड है और कहीं जा नहीं सकता, तो इसका फिनिश टाइम आ जाएगा फोर के बाद फाइव, ठीक है। अब वापस आ गया वन पे, पेरेंट कॉल, पेरेंट कॉल देखा क्या इसका एडजेसेंट अभी कोई बाकी है, हाँ भैया थ्री बाकी है, तो इसका स्टार्ट फंक्शन आ जाएगा सिक्स, स्टार्ट टाइम आ जाएगा सिक्स। अब क्या देखेगा आप अपना एडजेसेंट को देखेगा कि हाँ इसका एडजेसेंट फोर है जो कि अभी तक विजिटेड नहीं है, इसको विजिट करेंगे एस बराबर सेवन। अब क्या इसके पास कोई आजू बाजू एलिमेंट है? नहीं है, तो इसका फिनिश टाइम आ जाएगा एट, ठीक है। अब वापस अपने पेरेंट को कॉल करेगा तो इसके बाजू में सिर्फ फोर था जो कि फिनिश अब खत्म हो चुका है और कोई बाजू में है नहीं, तो इसका फिनिश टाइम आ जाएगा नाइन, ठीक है। अब अपने वापस पेरेंट को कॉल करेगा, अब देखिएगा आजू बाजू सबको इसने फिनिश कर दिया, अब अपने आप को फिनिश करेगा और ये आ जाएगा टेन, ठीक है। अब इसका डिक्रीजिंग ऑर्डर क्या होगा, डिक्रीजिंग ऑर्डर लिखना है फिनिश टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ऑर्डर क्या आएगा, ध्यान दो, सबसे ज़्यादा फिनिश टाइम, सबसे बड़ा मतलब डिक्रीज मतलब बड़ा से छोटा, सबसे बड़ा किसका, वन का, ठीक है। फिर किसका है, थ्री का, ठीक है, बिकॉज नाइन है। फिर किसका है, फोर का, फोर मतलब कि एट, ठीक है, बिकॉज ये एट है। फिर किसका है, टू का, ठीक है, बिकॉज इसका फिनिश टाइम है फाइव। और फिर किसका है, जीरो का। तो ये ऑर्डर आ गया पक्का। इस ऑर्डर को हमने निकाला decreasing order of finish time if we start the DFS traversal. बहुत बढ़िया। अब स्टेप टू में क्या था, एरे को रिवर्स कर देना था, जो पाथ था देखो हमने रिवर्स कर दिया, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी रिवर्स करके रखा हुआ है, ठीक है। रिवर्स द एजेस, ठीक है, रिवर्स कर दिया एजेस को, बहुत बढ़िया। सी जैसे हमने अब एरो को रिवर्स किया, अब हमें dfs कॉल करना है। स्टेप थ्री क्या है, dfs कॉल, ठीक है। dfs फंक्शन को कॉल करेंगे किसके ऑर्डर के अकॉर्डिंग, इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो पहला है वन, तो dfs ऑफ वन कॉल करेंगे, ठीक है। dfs ऑफ वन जैसे कॉल करेंगे तो सी dfs ऑफ वन कॉल करेंगे तो वन जो है वन लिख देंगे हम लोग, बहुत बढ़िया। वन के बाजू में क्या है, जीरो, जीरो लिख दिया। वन से हम लोग और कहाँ जा सकते हैं, टू जा सकते हैं। वन विजिटेड हो, जीरो विजिटेड हो चुका, टू विजिटेड हो चुका, टू जा सकते हैं, और तो कहीं नहीं, और तो कहीं नहीं जा सकते। और फिर से dfs कॉल खत्म। फिर जब वन हो गया फिनिश, फिर कॉल करेंगे dfs ऑफ थ्री, ठीक है। तो dfs ऑफ थ्री कॉल करेंगे, dfs ऑफ थ्री कॉल करेंगे तो थ्री कहाँ जा सकता है, वन पे जाएगा क्या, नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा, बिकॉज वो ऑलरेडी विजिटेड है, फोर पे जा नहीं सकता। थ्री हो गया, फिर कॉल करेंगे dfs ऑफ फोर, ठीक है। फिर dfs ऑफ फोर कॉल करेंगे तो फोर विजिटेड जो कि नहीं है, तो dfs ऑफ फोर कॉल करेंगे। फोर जा सकता है थ्री पे क्या, नहीं, बिकॉज वो ऑलरेडी विजिटेड है। फिर कॉल करेंगे dfs ऑफ टू, dfs ऑफ टू कुछ कॉल होगा क्या, नहीं होगा, क्यों, बिकॉज टू ऑलरेडी विजिटेड हो चुका है, सी, ठीक है। फिर कॉल करेंगे dfs ऑफ जीरो, dfs ऑफ जीरो कुछ होगा क्या, नहीं, क्योंकि ऑलरेडी विजिटेड हो चुका है। तो यही आंसर हमें चाहिए था, जीरो वन टू, ये हमारे पास कॉल आ गया कि तीन Strongly Connected कंपोनेंट मिल गया, ठीक है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि बेसिकली हम लोग फाइंड यही कर रहे हैं कि कितने डिसकनेक्टेड ग्राफ प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ पे डिसकनेक्टेड नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते, बिकॉज एक एरो तो जा रहा है लेकिन दूसरी तरफ आ नहीं रहा है, तो इसलिए हम लोग Strongly Connected कंपोनेंट कह रहे हैं, जो कि डायरेक्टेड ग्राफ में इस टर्म को यूज़ कर पा रहे हैं। अनडायरेक्टेड ग्राफ में हम लोग सिंपल सिंपल जुड़ा हुआ है तो जुड़ा हुआ है, नहीं जुड़ा हुआ तो वो अलग हो गया, अलग हो गया तो मतलब कि वो डिसकनेक्टेड ग्राफ का पार्ट हो गया। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आया यार। तो अब हमारा काम क्या है कि चलो इसको कोड करते हैं। तो कोड करना क्या टफ है क्या? एकदम नहीं टफ है भाई, एकदम आसान है। मैं समझा दूंगा आपको और आसान हो जाएगा। सी, एरे को रिवर्स करना है, ये पार्ट आपको आता है। क्यों? बिकॉज अगर मैट्रिक्स दिया हुआ रहेगा, ठीक है, मैट्रिक्स ऑफ मैट्रिक्स दिया रहेगा, सिंपल सिंपल ट्रांसपोज कर देंगे, और नहीं भी दिया रहेगा तो जहाँ जीरो से वन बता रहा है वहाँ वन से जीरो मार्क कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे हम लोग एरो को ट्राइवर्स रिवर्स करते हैं, ठीक है। ये बड़ा चीज़ नहीं है। आपको dfs ट्राइवर्सल करने आता है क्या? बहुत बढ़िया आता है। अगर आपको ऑर्डर दिया हुआ रहेगा, ऑर्डर क्या था? One three four two zero, one three four two zero, ये ऑर्डर दिया हुआ रहेगा। सिंपल सिंपल इस ऑर्डर को कॉल करते जाएंगे हम लोग वेक्टर में, D F S of one call करेंगे, D F S of three call करेंगे, ठीक है, ऐसे कॉल करते जाएंगे। तो ये ऑर्डर के थ्रू आप लोग dfs फंक्शन भी कॉल कर लोगे। मेन प्रॉब्लम है ये कि भैया मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि डिक्रीजिंग टाइम वाला चीज़ फिनिश टाइम कैसे फाइंड करें, जो कि इंपॉर्टेंट है ऑफकोर्स, लेकिन इतना भी टफ नहीं है, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि ये चल क्या रहा है, ठीक है। सी, हमें क्या करना है कि स्टैक बनाना है। बहुत बढ़िया, स्टैक बना लिए हम लोग। अब हमें क्या करना है, एक चीज़ मैं आपको एक थोड़ा फील देना चाहूँगा कि ये हो कैसे रहा है। आपको एक चीज़ समझ में आया कि जो हमने वन से जैसे D F S of one start किया था, ठीक है, और हमने कॉल करना स्टार्ट किया और सारे एडजेसेंट को जब तक, और हमने जब dfs फंक्शन ख़त्म होने वाला था, जब dfs ऑफ वन ख़त्म होने वाला था, तब हमने उसे लास्ट में जाके प्रिंट किया, ठीक है, तब जाके हमने उसे फिनिश किया। आपको ये चीज़ समझ में आ रहा है थोड़ा, जब फंक्शन ख़त्म हो रहा है तब। चलो अब इसी चीज़ का हम लोग फ़ायदा उठाएंगे। हमने क्या किया कि स्टैक बनाया। हम क्या किए, फॉर एवरी वर्टेक्स यू हम लोग क्या करेंगे, अगर यू विजिटेड नहीं है तो D F S recursive function call करेंगे। बहुत बढ़िया। तो ये जब पूरा का पूरा ख़त्म हो जाएगा तो तब हम लोग बात करते हैं कुछ। अब D F S recursive function समझो, D F S recursive function हो, हम लोग यू को विजिटेड मार्क करेंगे। बहुत बढ़िया, यू विजिटेड मार्क हो गया, और उसका एडजेसेंट एलिमेंट वी, अगर वी जो है विजिटेड नहीं है तो again D F S recursive call करेंगे। जब इसका सारा का सारा एडजेसेंट वाला चीज़ ख़त्म हो जाएगा ना, तब ये आएगा इस D F S recursive function को फिनिश करने में। यहाँ फिनिश कर रहे हैं हम लोग और यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। जब हम लोग फिनिश करेंगे तो उससे पहले उसको पुश कर देंगे स्टैक में, दैट्स इट। जब ये पूरा का पूरा विजिटेड मार्क हो जाएगा तब लास्ट में स्टैक का हर एक एलिमेंट को हम लोग पॉप करेंगे और उसको रिजल्ट की तरह यूज़ करेंगे। समझते हैं कैसे, बहुत सिंपल है। देखो D F S of one call किए, बहुत बढ़िया। सी D F S of one किसको कॉल करेगा, टू को, तो D F S of two call हुआ, बहुत बढ़िया। ये किसको कॉल करेगा, dfs ऑफ जीरो को, तो ये किसको कॉल करेगा, dfs ऑफ जीरो को। अब जीरो वन को कॉल कर सकता क्या, नहीं कर सकता, क्यों, बिकॉज वो ऑलरेडी विजिटेड है, टू जा नहीं सकता। तो ये अभी फिनिश होगा, जब फिनिश होगा तो हम क्या करेंगे, नीचे में जीरो मार्क करेंगे, ठीक है, कि अब जब इसको फिनिश कर रहे हैं तो ख़त्म, dfs ऑफ जीरो ख़त्म, तो अब ये वापस कॉल आ जाएगा टू पे, ठीक है। जब टू पे कॉल आएगा तो टू को और कहीं जा सकता है क्या, नहीं जा सकता, तो इसको भी फिनिश करेंगे और टू को फिर यहाँ पुश करेंगे। अब आएगा वन पे, तो dfs ऑफ वन आ गया, अब ये इधर जा सकता है, ठीक है, तो अब ये कॉल करेगा dfs ऑफ थ्री को। बहुत बढ़िया। थ्री फिनिश हो गया क्या? नहीं, थ्री के पास एडजेसेंट है तो ये किसके पे जाएगा? DFS ऑफ फोर पे। बहुत बढ़िया। फोर फिनिश हो गया क्या? हाँ, क्योंकि फोर के पास कोई एलिमेंट बचा नहीं, तो ये इसको पॉप करेगा और ये जाएगा यहाँ फोर पे, ठीक है। और ये फिर इसको पॉप करेगा, बिकॉज अब ये वापस थ्री पे आ गया, अब थ्री कहीं जा नहीं सकता, तो ये पॉप करेगा थ्री को। बहुत बढ़िया। और जब थ्री पॉप करेगा वापस आ गया ये वन पे, ठीक है। तो वन के पास कुछ बचा नहीं, अब आ जाएगा यहाँ। अब इसको पॉप करेंगे तो क्या आएगा? One three four two zero, तो ये आ गया ऑर्डर, ठीक है। इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग हम अब इसके बाद क्या करेंगे, हम लोग को इसका रिवर्स कर देना है एज, ठीक है। यही ऑर्डर आया था one three four two zero, C one three four two zero, यही आया था हमारे पास। तो आपको ये समझ में आ गया कैसे मूव कर रहे हैं अपन। चलो एक एग्जांपल और लेते हैं। यहाँ पे हम लोग कॉल करते हैं DFS ऑफ जीरो, ठीक है। तो DFS ऑफ जीरो कॉल किए, जीरो किसके पास जाएगा? वन के पास। तो DFS ऑफ वन के पास क्यों जा रहा है? बिकॉज यही इसका एडजेसेंट है, इधर जा नहीं सकता। ये किसके पास जाएगा? टू के पास। बहुत बढ़िया। तो DFS ऑफ टू कॉल करेंगे और ये किसके पास जाएगा? थ्री के पास। बहुत बढ़िया। फिर ये DFS ऑफ थ्री कॉल करेगा, थ्री किसके पास जाएगा? फोर के पास। बहुत बढ़िया। तो ये DFS ऑफ फोर कॉल करेगा, ठीक है। ये किसके पास जाएगा? फाइव के पास। बहुत बढ़िया। तो DFS ऑफ फाइव कॉल करेगा, ठीक है। अब फाइव कहीं जा सकता है क्या? नहीं, तो इसको पॉप करेंगे तो फाइव यहाँ आ गया। फोर कहीं जा सकता है क्या और? नहीं, तो फोर को पॉप करेंगे, फोर यहाँ आ गया। बहुत बढ़िया। फोर कहीं जा सकता है क्या? मतलब कि अब अब देखो फोर तो हो गया फिनिश, अब आ गया हम लोग वापस किस पे? ये थ्री है, सॉरी, तो थ्री जा सकता है जीरो पे, जो कि जीरो ऑलरेडी विजिटेड है, तो जाएंगे नहीं, तो थ्री को पॉप कर देंगे। बहुत बढ़िया। थ्री आ गया टू पे, टू कहीं और जा सकता है क्या? नहीं, बिकॉज टू सारे अपने एडजस्टमेंट को विजिट कर चुका है, इसलिए टू को पॉप करेंगे तो टू आ जाएगा। पॉप करने से पहले हम लोग, मतलब बेसिकली फंक्शन एंड करने से पहले हम लोग पुश कर दे रहे स्टैक में। अब वन कहीं जा सकता है क्या? नहीं, वन का सारा एडजस्टमेंट भी पुश हो, मतलब कि विजिट हो चुका है, तो वन पॉप करेंगे, फिर आएगा जीरो, ठीक है। तो ऑर्डर क्या आ गया? ऑर्डर आ गया zero one two three four five, ठीक है। अब इसको क्या करो, इसको रिवर्स करो। मैं वेट कर रहा हूँ आपको। अब इस एज को रिवर्स करो और अपन फिर इसके अकॉर्डिंग DFS ट्राइवर्सल करेंगे। सी, तो रिवर्स करने के बाद ये आया और ये था इसका order zero one two three four five. DFS of zero call करेंगे, क्यों? DFS फ्रॉम जीरो कॉल करेंगे तो जीरो किसके पास जा सकता है? थ्री के पास। तो जीरो थ्री थ्री किसको कॉल कर सकता है? ये विजिट, ये विजिट, ये कॉल करेगा टू को, टू विजिट, ये कॉल करेगा वन को, वन विजिट, ठीक है। और तो कहीं जा नहीं सकते अपन। चलो अब क्या DFS ऑफ वन कॉल करेंगे हम लोग? नहीं, क्योंकि ऑलरेडी विजिटेड है। DFS ऑफ टू कॉल करेंगे? नहीं, क्योंकि ऑलरेडी विजिटेड है। थ्री कॉल करेंगे? नहीं, ऑलरेडी विजिटेड है। DFS ऑफ फोर कॉल करेंगे तो DFS फ्रॉम फोर, तो फोर को कॉल करेंगे तो फोर लिख दिए, और फोर जा सकता है फाइव पे तो फाइव लिख दिए। और DFS ऑफ फाइव कॉल करेंगे क्या? नहीं, क्योंकि ऑलरेडी विजिटेड है। तो ये पूरा का पूरा खत्म लूप, और ये दो Strongly Connected Component आ गया। अगर आप इस ओरिजिनल सवाल को देखोगे, ये हमारे पास जो ओरिजिनल सवाल है, क्वेश्चन है, इसमें भी हम लोग को यही निकला था जीरो वन टू थ्री या एंड फोर एंड फाइव, ठीक है, यही आंसर आ रहा था हमारा।
आई होप यार आपको समझ में आया होगा। ये इतना भी कॉम्प्लेक्स नहीं है, बस आपको खुद से कॉपी और पेन लेके खुद से बैठ के करना है। अगर आप इसको खुद से सॉल्व करोगे ना, लिटरली आपको काफ़ी मज़ा आएगा यार। एंड लिटरली अगर आपको अच्छा लगा ना तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना। मैंने काफ़ी मेहनत से पीपीटी तैयार किया था ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अगर आपको लगता है कि ग्राफ आपको समझ में आ रहा है और दूसरों को शेयर करना चाहिए तो प्लीज़ कर दो यार, बिकॉज आपके शेयर करने से मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सायोनारा।